Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे केनाकोर्ट इंजेक्शन के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस को ये इंजेक्शन ठीक करता है, जैसे कि एलोपेसिया एरियाटा की कंडीशन को यह ट्रीट करता है। फिर जो स्किन के ऊपर इन्फेक्शन होता है, Psoriasis जो हम कहते हैं, उसके इलाज में भी केनाकोर्ट इंजेक्शन यूज़ किया जाता है। फिर लाइकेन स्क्लेरोसस की कंडीशन की जिसके अंदर आपके स्किन के ऊपर इस तरह से वाइट पिगमेंटेशन जो है वो देखने को मिलती है, इन्फेक्शन वहाँ पे होता है स्किन के ऊपर, तो उसके इलाज में भी ये केनाकोर्ट इंजेक्शन को यूज़ किया जाता है। फिर जो Sympathetic ophthalmia की जो हम कंडीशन कहते हैं उसके इलाज में भी ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है। एंड बहुत सारे एलर्जिक कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए भी ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। जैसे कि इस तरह से आप देखो, Allergy के कारण आपके स्किन के ऊपर सूजन देखने को मिलती हो, एलर्जिक रिएक्शंस हो जाते हैं, तो उसको भी ठीक करता है ये केनाकोर्ट इंजेक्शन। तो सीखेंगे डिटेल में कि ये इंजेक्शन को कब लगाते हैं, उसका डोज क्या होता है, किस तरह से उसको जो है डाइल्यूट किया जाता है या फिर डाइल्यूट करने की ज़रूरत है या नहीं, और कितने दिन तक पेशेंट उसको यूज़ कर सकता है। तो इसके डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में कि जैसे आज हम यहाँ पे केनाकोर्ट इंजेक्शन के बारे में सीखे, ऐसे ही बहुत सारे मेडिसिन के बारे में सीखे मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऊपर। तो सीखे उनके बेसिक यूज़, फिर उनका dose, side effect, warning, contraindication एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऊपर। तो मेडिसिन कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप करें 9016312020 पे। तो अब समझते हैं Kenacort 40 मिलीग्राम इंजेक्शन के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम Glucocorticoids कहते हैं, मतलब कि ये एक स्टेरॉइड इंजेक्शन है और केनाकोर्ट उसका ब्रांड नेम है। कि यहाँ पे आप देखो कि एबर्ट हेल्थ केयर जो इंजेक्शन बनाते हैं उसको ब्रांड नेम लिया है उन्होंने और केनाकोर्ट, और उसके अंदर जो मेडिकेशन है वो है और ट्रायम्सिनोलोन करके जो मेडिकेशन है कि जो 40 मिलीग्राम जितना ये इंजेक्शन के अंदर प्रेजेंट होती है। और ये एक इंटरमीडिएट एक्टिंग Glucocorticoids कहा जाता है कि जिसके मैन्युफैक्चर है Abbott health care private limited. तो ट्रायम्सिनोलोन के बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊँ तो ये ग्लूकोकॉर्टिकॉइड ड्रग है, मतलब कि एक टाइप का स्टेरॉइड हुआ। और ये मेडिकेशन क्या करती है, बहुत सारे इन्फ्लेमेटरी मेडिकल कंडीशंस, जैसे कि ऐसी कोई मेडिकल कंडीशन के जिसके अंदर आपके बॉडी के अंदर ऐसे केमिकल रिलीज होते हैं कि जो रिस्पॉन्सिबल बनते हैं सूजन के लिए, तो उनके इफेक्ट को कम करके ये मेडिकेशन जो है वो काम करता है। और साथों साथ जो एलर्जिक रिएक्शंस के जो सिम्टम्स होते हैं उसको भी ठीक करने में ट्रायम्सिनोलोन जो है वो आपको हेल्प करता है। और उसी का ये मार्केटेड फॉर्मुलेशन है केनाकोर्ट कि जो एबर्ट हेल्थ केयर बनाते हैं। और ये एक एम एल का इंजेक्शन रहता है खासकर, और एक एम एल के अंदर 40 मिलीग्राम जितना ड्रग जो है वो प्रेजेंट होता है।
और ये मेडिकेशन बहुत सारे अलग अलग रूट से पेशेंट लेते हैं कि ट्रायम्सिनोलोन के टैबलेट्स भी अवेलेबल होते हैं कि जो पेशेंट ओरली खाता है, उसके इंजेक्शन जो है वो मसल्स में लिए जाते हैं या फिर इनहेलेशन रूट से भी ये मेडिकेशन ली जाती है। तो यहाँ पे अब उसके लेबल की हम स्टडी करें तो लेबल को समझना अच्छे से ज़रूरी है कि सबसे ऊपर की ओर आप देखो तो डिटेल होती है और लोगो होता है जो कंपनी उसको मैन्युफैक्चर करती है तो एबोट हेल्थ केयर उसको बनाते हैं। फिर आर एक्स मतलब कि प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है। फिर ट्रायम्सिनोलोन एसीटोनाइड जो है उसके अंदर सॉल्ट कंपोजिशन है, चालीस एम जी जितना प्रेजेंट है एक एम एल के अंदर। फिर यहाँ पे आप कंपोजिशन खास देखो कि बेंजाइल अल्कोहल जो है उसके अंदर प्रेजेंट है प्रिजर्वेटिव के तौर पे और पॉइंट नाइन परसेंट जितना, और वाटर फॉर इंजेक्शन रहता है सफिशिएंट क्वांटिटी में और चालीस एम जी आपकी ड्रग हो गई। फिर यहाँ पे कंडीशन एक खास लिखी है कि फॉर इंट्रा आर्टिकुलर, ये खास समझिए इंट्रा आर्टिकुलर और इंट्रामस्कुलर इंजेक्शंस के तौर पे ही दिया जाता है। तो ये इंजेक्शन कभी भी आप गलती से वेन में ना लगाएं, तो ये लेबल आपको अच्छे से पढ़ना है। फिर ये इंजेक्शन लगाने से पहले अच्छे से उसको सेक करना है, इसलिए लिखा है कि सेक वेल बिफोर यूज़। और, और डायरेक्शन भी खास लिखी है कि नियोनेट्स के अंदर आप उसको यूज़ ना करें, should not be use in neonates. और बच्चों से ये मेडिकेशन को खास दूर रखना है। हिंदी में भी यहाँ पे लिखा है कंपनी ने नाम केनाकोर्ट इंजेक्शन और एबोट हेल्थ केयर उसके मैन्युफैक्चर है। तो उसके यूजेस के बारे में समझे कि कौन से अलग अलग कंडीशंस को ट्रीट करता है। तो शरीर में जो inflammation होती है, सूजन होती है, उसको कम करने के लिए ये मेडिकेशन को लगाई जाती है। तो यहाँ पे आप बाजू में डायग्राम देखो तो उसमें आपको देखने को मिलेगा कि एलर्जिक रिएक्शंस के तौर पे इस तरह से आपके शरीर के ऊपर अचानक से सूजन देखने को मिलती है, ऐसे एलर्जिक रिएक्शंस देखने को मिलते हैं। तो उसको ट्रीट करने के लिए केनाकोर्ट इंजेक्शन जो है वो इमरजेंसी में लगाया जाता है। फिर गाउट के इलाज में वो यूज़ कर सकते हैं आप, स्किन डिसीजेज में उसको यूज़ किया जाता है, ऑस्टियोआर्थराइटिस की कंडीशन या फिर रूमेटिक डिसऑर्डर्स जैसे कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस में कि जहाँ पे शरीर में पेन भी होता है, सूजन भी होती है, तो उसको कम करने के लिए Kenacort 40 milligram injection use किया जाता है। उसके अलावा दूसरी कंडीशन देखें तो एक्जिमा में भी उसको यूज़ कर सकते हैं आप। एलोपेसिया एरियाटा की कंडीशन मतलब कि आपके शरीर के अंदर स्काल्प में कुछ कुछ जगह से इस तरह से जो बाल जो है वो अचानक से कम होने लगते तो उसको ट्रीट करने के लिए ये इंजेक्शन यूज़ किया जाता है। फिर लीचन स्क्लेरोसस की कंडीशन मतलब किस तरह से वाइट पैचेस जैसा बनना आपके स्किन के ऊपर कि जो एक टाइप के Psoriasis जैसे ही आपको दिखते हैं, बट Psoriasis में और काफ़ी ये छोटे छोटे वाइट होते हैं, जबकि ये पूरा एक ही एरिया में काफ़ी फैलता है कि जिसको लीचन स्क्लेरोसिस कहा जाता है, तो उसके इलाज में भी ये इंजेक्शन को यूज़ किया जाता है। फिर Psoriasis का इलाज, कि यहाँ पे जो आप डायग्राम में देख रहे हैं Psoriasis में भी ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। अल्सरेटिव कोलाइटिस की कंडीशन एंड Sympathetic ophthalmia की कंडीशन की जो ये वाले डायग्राम में आप देख रहे हैं किस तरह से आइज रिलेटेड जो इन्फेक्शन जो होते हैं कि जिसको Sympathetic ophthalmia कहा जाता है, उसके इलाज में भी मेडिकल सुपरविजन के अंदर केनाकोर्ट इंजेक्शन को यूज़ किया जाता है। उसके डोज की हम बात करें तो 5 से लेकर 40 मिलीग्राम जितना इंट्रामस्कुलर या फिर इंट्रा आर्टिकुलर रूट से दिया जाता है। इंट्रा आर्टिकुलर मतलब कि जो आपके ये जॉइंट्स होते हैं खासकर, तो वहाँ पे जो आर्टिकुलर कैविटी होती है वहाँ पे इंट्रा आर्टिकुलर इंजेक्शन जो है वो एक्सपर्ट्स के द्वारा लगाया जाता है। और मसल्स में भी उसको जो वेल क्वालिफाइड जो नर्सिंग स्टाफ होता है एज वेल एज डॉक्टर के थ्रू ही ये इंजेक्शन को जो लगाते हैं। सेल्फ मेडिकेशन उसका नहीं करते, तो ये खास आप ध्यान रखें कि प्रॉपर एक्सपर्ट के द्वारा ही ये इंजेक्शन को मसल्स के अंदर या फिर आर्टिकुलर्स के अंदर लगाया जाता है। उसकी मैकेनिज्म समझे तो कैसे काम करता है, तो ये मेडिकेशन क्या करती है कि इनहिबिट करती है फॉस्फोलाइपेज ए टू को सेल मेम्ब्रेन्स के ऊपर, कि जिससे आगे क्या होता है कि जो लाइसोसोमल मेम्ब्रेन्स जो होते हैं ल्यूकोसाइट्स के, उनका जो ब्रेकडाउन जो है वो प्रिवेंट होता है। और उसके कारण क्या होता है, और जो अराचिडोनिक एसिड जो बनता है उसका फॉर्मेशन जो है वो प्रिवेंट होता है। अब हमें पता है कि जो अराचिडोनिक एसिड है वो स्पेशली रिस्पॉन्सिबल बनता है आगे जाके साइक्लोऑक्सीजनेज एंड लिपोऑक्सीजनेज की मदद से प्रोस्टाग्लैंडिन एंड ल्यूकोट्राइन्स के फॉर्मेशन में। तो अगर समझे कि अराचिडोनिक एसिड ही नहीं बनेगा तो उसके कारण आगे जाके साइक्लोऑक्सीजनेज या फिर लिपोऑक्सीजनेज की भी एक्टिविटी डिक्रीज होगी, और जिसके कारण जो ल्यूकोट्राइन की जो एक ऐसा केमिकल है कि रिस्पॉन्सिबल बनता है एलर्जिक रिएक्शंस के लिए, सूजन के लिए, और साथ ही साथ प्रोस्टाग्लैंडिन भी सेम काम करते हैं। तो इन शॉर्ट हम ऐसा समझ सकते हैं कि जो पेन एज वेल एज सूजन और inflammation के लिए जो रिस्पॉन्सिबल केमिकल है उनकी एक्टिविटी को ब्लॉक करके ये मेडिकेशन जो है वो काम करते हैं कि जिससे ये मेडिकेशंस लेने के बाद एलर्जिक रिएक्शंस कम होते हैं और सूजन वगैरह आपके शरीर में से कम हो जाती है। तो केनाकोर्ट के कुछ साइड इफेक्ट्स है, और वो साइड इफेक्ट में सबसे पहले हम देखें तो इम्पेयर होती है ग्लूकोज टॉलरेंस, जिसके कारण क्या होता है कि मेटाबॉलिक सिंड्रोम हो सकते हैं, शरीर में शुगर की मात्रा बढ़ सकती है। फिर कोलेस्ट्रॉल जो है वो आपके शरीर के अंदर बढ़ा सकती है कि अगर लंबे समय तक कोई पर्सन ये मेडिकेशंस लेता है तो उसके शरीर के अंदर कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ सकती है, because जो मेटाबॉलिक सिंड्रोम है मतलब कि आपके शरीर के अंदर जो नॉर्मल मेटाबॉलिज्म की जो प्रोसेस होती है, चयापचय की जो क्रिया होती है, उसके ऊपर ये असर करता है, मतलब कि आपके शरीर का मेटाबॉलिज्म ये मेडिकेशन डिस्टर्ब कर सकती है, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ब्लीडिंग करवा सकती है, मतलब कि समझो कि आपको इस तरह से कोई अल्सर है आपके गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक के अंदर, तो वहाँ पे ये मेडिकेशन ब्लीडिंग जो है वो इंक्रीज करवा सकती है। फिर ब्रोंकोस्पाज्म्स की कंडीशन प्रोड्यूस करता है केनाकोर्ट इंजेक्शन, साइनसाइटिस की कंडीशन प्रोड्यूस कर सकता है। फिर वेट गेन कर हो, हो सकता है ये मेडिकेशंस के बाद, because कि ये क्या करता है, वाटर रिटेंशन कराता है, जिसके कारण आपके शरीर के अंदर जो है वो आप ऐसा फील करते हैं कि आपका शरीर का जो वजन है वो बढ़ रहा है। और ऑब्वियसली देखने को मिलता है कि वेट गेन होता है पेशेंट्स के अंदर कि अगर वो लंबे समय तक केनाकोर्ट के इंजेक्शन यूज़ करते हैं। इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो जाए तो मतलब कि हमारे शरीर के अंदर जो अलग अलग इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, जैसे कि सोडियम होता है, क्लोराइड होता है, पोटेशियम होता है, कैल्शियम होता है, मैग्नीशियम, तो ऐसे जो इलेक्ट्रोलाइट्स जो ज़रूरी है अलग अलग मेटाबॉलिक प्रोसेस के लिए, तो उनके अंदर इम्बैलेंस हो जाता है। मसल मास जो है वो रिड्यूस कराती है, कैटरेक्ट का एक रिस्क रहता है ये मेडिकेशन के साइड इफ़ेक्ट्स के तौर पे, और थ्रश बन सकते हैं, इस तरह से ओरल थ्रश जैसे कॉम्प्लिकेशन ये मेडिकेशन करवा सकती है, ऑस्टियोपोरोसिस करा सकती है, या फिर साइकोसिस जैसे साइड इफ़ेक्ट केनाकोर्ट के कारण हो सकते हैं। अब उसकी एक खास वार्निंग है, because warning समझना बहुत ही ज़रूरी है, खास ये वार्निंग आप समझिए तो ये है कि इसके अंदर एक इंग्रेडिएंट है प्रिजर्वेटिव के तौर पे जिसका नाम है बेंजाइल अल्कोहल। मैंने आगे भी आपको लेबल के अंदर बताया था कि उसके अंदर ये बेंजाइल अल्कोहल जो है वो प्रेजेंट है एज अ प्रिजर्वेटिव। तो ये बेंजाइल अल्कोहल के कारण क्या हो सकता है, आपके जो बॉडी के अंदर एक ऐसा सिंड्रोम प्रोड्यूस करता है कि जिसको गैस्पिंग सिंड्रोम हम कहते हैं, कि जिससे शरीर में कुछ टॉक्सिसिटीज़ जो है वो डेवलप होती है। और अगर इन्फेंट्स के अंदर यूज़ किया जाए या फिर प्रेगनेंसी के दौरान यूज़ किया जाता है तो premature and low weight infants जो है वो डेवलप होगा, कि जिससे प्रॉब्लम हो सकते हैं, बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं और हाई डोजेस में टॉक्सिसिटी भी डेवलप करती है यह मेडिकेशन। तो ये खास ध्यान रखें कि इस अगर आपको बेंजाइल अल्कोहल की Allergy है तो ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें, या फिर आपको समझो कि ऐसा है कि आप प्रेग्नेंट है और रिस्क हो सकता है फीटस के ऊपर, प्रीमेच्योर बेबी का बर्थ होने के रिस्क बढ़ सकते हैं, तो केनाकोर्ट के इंजेक्शन को यूज़ ना करें। फिर उसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस हम देखें तो इमरजेंसी के अंदर कोई कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं है कि जो इमरजेंसी में यूज़ किया जाता है कि अचानक से कोई ऐसे एलर्जिक रिएक्शंस हुई है और तब ज़रूरी है कि दूसरे मेडिकेशन पेशेंट नहीं ले सकता और उसको केनाकोर्ट देने की ज़रूरत है, तो उस वक्त कोई कॉन्ट्राइंडिकेशंस नहीं होता। बट अगर लंबे समय तक उसको यूज़ करना है तो कुछ मेडिकल कंडीशंस में आप उसको यूज़ ना करें, जैसे कि कोई पेप्टिक अल्सर का पेशेंट है तो उसके अंदर ये मेडिकेशन यूज़ ना करें बिकॉज ये ब्लीडिंग जो है वो इंक्रीज करवा सकती है मेडिकेशन। सेकंड, ऑस्टियोपोरोसिस के पेशेंट को ये यूज़ ना करें बिकॉज इसकी एक साइड इफेक्ट है ऑस्टियोपोरोसिस। तो अगर आप ऑस्टियोपोरोसिस में यूज़ करोगे तो पेशेंट को और ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। सीवियर मायोपैथी के जो पेशेंट्स होते हैं, वायरल इन्फेक्शंस के patient and glaucoma and metastasizing tumours जो होते हैं उनमें यह यूज़ ना करें। फिर प्रेगनेंसी की हम बात करें तो अनसेफ कही जाएगी बिकॉज अभी जो हमने उसके कॉम्प्लिकेशंस देखे कि जिसका जो प्रिजर्वेटिव है उसके कारण भी जो फिटस है उसके ऊपर असर हो सकती है, प्रीमेच्योर बर्थ हो सकता है या फिर इन्फेंट्स के ऊपर असर कर सकता है, तो ये खास यूज़ ना करें। और एनिमल स्टडीज़ के अंदर ऐसा देखा गया है कि ये मेडिकेशंस जो है वो प्लेसेंटा को जो है वो क्रॉस करती है और जो क्लैफ्ट पैलेट के इंसिडेंट्स जो है वो देखने को मिले हैं कि जब एनिमल स्टडी की गई है तो खासकर ये मेडिकेशंस जो है वो टेराटोजेनिसिटी प्रोड्यूस करवा सकती है कि अगर ह्यूमंस में भी यूज़ की जा सके। बट ऐसे कोई अभी तक प्रॉपर ऐसे रिजल्ट नहीं है, बट एक हम यहाँ पे रिस्क जो है वो आ, समझ सकते हैं कि एनिमल स्टडी के अंदर क्लैफ्ट पैलेट जो है वो डेवलप हुआ था टेराटोजेनिसिटी के तौर पे। तो ख़ासकर समझो कि बहुत ज़्यादा कोई बेनिफिट्स हो और रिस्क को हम अवॉइड कर सके ऐसे ही कंडीशन में प्रेगनेंसी में यूज़ होता है, वरना ये मेडिकेशन को जो है वो अवॉइड की जाती है प्रेगनेंसी में यूज़ करने पर। तो ऐसे ही सीखे डिटेल में मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS की ऐप ऊपर कि जिसके अंदर आप सीख सकते हैं, जैसे अभी हमने केनाकोर्ट के यूजेस के बारे में सीखा, उसके डोज को डिटेल में समझा, साइड इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं, उसके वार्निंग्स, कॉन्ट्राइंडिकेशंस डिटेल में सीखे मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो अभी हमें व्हाट्सएप करें 9016312020 पे मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करने के लिए या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड करें। Good luck and all the best.